नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, क्या जमाना आ गया है। इस कलयुग में लोगों को दूसरों से डर नहीं लगता है, क्योंकि अपने घर के ही लोग, अपने रिश्तेदार ही हमको अच्छा खाता पीता नहीं देख पाते हैं। कुछ लोग तो इस तरह के भी होते हैं जो हंसती खेलती लोगों की दुनिया को उजाड़ देते हैं। दोस्तों, इस समय बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है जो कि कोलकाता वाले केस से है। आप अगर इस न्यूज को देखेंगे, इस खबर को देखेंगे तो आप भी परेशान हो जाएंगे। आप भी सोचेंगे कि आखिर रिश्तेदार भी ऐसा कुछ कर सकता है। बहुत बड़ी खबर है और आपका दिल दहला देने वाली खबर है। पूरा ग्रुप के साथ वीडियो है जो कि हम आपको आगे दिखाने वाले हैं, इसीलिए वीडियो में बने रहे दोस्तों। इस समय बहुत बड़ी खबर निकलकर आ रही है। ममता बनर्जी इस्तीफा देने वाली है, उन्होंने खुद अपने मुंह से कह दिया है। आखिर क्या बोला है उन्होंने, एक बात और कही है, मैं इस्तीफा तो दे दूंगी, लेकिन आखिर लेकिन उनका कहने का मतलब क्या है वह भी आज की इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो में बने रहे अंत तक। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो यह वीडियो लाखों लोगों तक जाती है। वीडियो को लाइक करते हैं तो वीडियो लाखों लोगों तक जाती है, जिससे उस बिटिया को इंसाफ मिलने की पूरी संभावना है, क्योंकि लाखों लोगों तक जब वीडियो पहुंचेगी तो लोग उसके लिए खड़े होंगे। तो जल्दी जल्दी आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, कहते हैं ना, घर का भेदी लंका ढाए, मतलब अगर कोई इंसान घर का ही आपसे जलन रखता है, आपका परिवार का ही जलन रखता है, तो हम दूसरे को क्या कहें। चलिए आगे की पूरी खबर देखते हैं, लेकिन उससे पहले ममता बनर्जी जी के बारे में थोड़ी सी कुछ बातें हैं, जान लेते हैं, फिर आगे मैं आपको वीडियो जरूर दिखाऊंगी। आरजीकर मेडिकल के मुख्य आरोपी संदीप घोष के ऊपर ईडी का शिकंजा। ईडी ने संदीप घोष के पिता के घर समेत 4 ठिकानों पर कर दी है रेड। संदीप घोष पर ईडी ने वित्तीय धोखाधड़ी में लिया है। यह एक्शन आरजीकर मेडिकल कॉलेज में, जहां एक तरफ ईडी ने अब एंट्री कर ली है और पहले से ही CBI कर रही है जांच। जी हां, आज सवेरे ईडी ने इस पूरे मामले में 4 से 5 जगहों पर कर दी है छापेमारी और ममता बनर्जी के सरकार के काफी ज्यादा करीबी संदीप घोष के घर, उसके 2 फ्लैट और पिता के घर और 4 और करीबियों के घर पर कथित वित्तीय अनियमितता जे में था संदीप घोष। और अब इस पूरे मामले में हो चुकी है ईडी की एंट्री, वो भी मनी लॉन्ड्रिंग के मामले को लेकर। देखिए जिस तरीके से अधिकारियों की तरफ से यह जानकारी सामने आई है कि वित्त अनियमों को लेकर अब ईडी ने इस पूरे मामले में छापेमारी की है और गिरफ्तार किए गए पूर्व प्रचार यानी कि संदीप घोष के करीबियों के आवास और कार्यालयों पर आज सवेरे से ही छापेमारी चल रही है। ईडी के अधिकारी ने यह जानकारी दी है और बताया है कि इस बार जो छापेमारी की गई है वह कलकत्ता के ताला इलाके में चंदन लोहिया के फ्लैट और कालिंदी में स्थित कार्यालय पर छापेमारी की गई है।
आज सवेरे से ही ईडी की जो तमाम टीमें हैं वो अलग अलग जाकर छानबीन कर रही है, छापेमारी कर रही है और एक ईडी की टीम ने उत्तर 24 परगना के जिले चिनार पार्क में स्थित अ यानी कि जो संदीप घोष है उसके पैतृक आवास पर जाकर भी छापेमारी की है। कोलकाता से लेकर उत्तर चौबीस परगना और तमाम जगहों पर यह छापेमारी चल रही है। एक तरफ CBI पहले से ही संदीप घोष से मामले को लेकर सवाल जो है वह पूछ रही है और देखिए जो संदीप घोष को लगातार बचाने की कोशिश पहले टीएमसी सरकार के द्वारा की जा रही थी, अब वही संदीप घोष CBI और ईडी के शिकंजे में फंस चुका है। देखिए, यही वह संदीप घोष है जिसका कई बार ट्रांसफर होने के बावजूद भी आरजी कर मेडिकल कॉलेज में संदीप घोष को रखा गया और वाइस प्रिंसिपल जो है वह बनाकर रखा गया, वह भी कई बार ट्रांसफर होने के बाद। और यही तमाम सवाल हैं जो आज ममता बनर्जी के सस सरकार प्रशासन पर सवाल खड़े करते हैं। और यही बात है जब ममता बनर्जी से हर बार पूछा जाता है कि आखिरकार ममता बनर्जी और संदीप घोष का क्या रिश्ता है। इसी के साथ ईडी ने यह जानकारी बताई है कि हमारी हमारे अधिकारी लोहिया और उनकी पत्नी से पूछताछ कर रहे हैं। घोष ने टेंडर देने में उनकी मदद की थी। इसी के साथ ईडी ने कहा है कि ईडी की एक अन्य टीम जो है वह आरजी कर अस्पताल को उपकरण की आपूर्ति करने वाले संस्थानों के कार्यालय में दस्तावेजों की जांच कर रही है। सरकारी अस्पताल और संस्थान के बीच कुछ संदिग्ध लेन देन है। ईडी के साथ केंद्रीय अन्वय यानी कि देखिए CBI भी सरकारी अस्पताल में कथित वित्तीय अनुमताओं की जांच पहले से ही कर रही है और CBI ने अब इस मामले में संदीप घोष और उनके तीन साथियों को पहले ही गिरफ्तार कर लिया है। अभी तक तो तीन तीन लोग गिरफ्तार हुए हैं और संदीप घोष की गिरफ्तारी हुई है। अब ऐसा लग रहा है कि इस मामले में जहां अब ईडी की एंट्री हो चुकी है, अब बड़े-बड़े और सबूत जो हैं वह अब इस घोटाले और लेन देन के मामले को लेकर सामने आ रहे हैं। एक तरफ ईडी की जांच चल रही है, दूसरी तरफ CBI अपने पहलुओं पर जांच कर रही है और वहीं दूसरी तरफ बात करें ममता बनर्जी की बयानबाजियां की, जो अभी तक तो जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे उन लोगों को जेल में डालने का काम कर रही हैं, क्योंकि इन तमाम चीजों को लेकर सोशल मीडिया पर भी आज कुछ छुपा हुआ नजर नहीं आ रहा है। वहीं अगर बात की जाए उन डॉक्टर्स की जिनको मनाने में ममता बनर्जी लगी हुई है, वो जूनियर डॉक्टर भी अभी तक जो हैं वो अपने काम पर लौटे नहीं हैं। कोलकाता के आरजी कर अस्पताल में जूनियर डॉक्टर की रेप और हत्या के बाद मचा बवाल जो है वह अभी तक थमा नहीं है। जूनियर डॉक्टर्स ने अभी तक काम पर वापसी नहीं की है। और आपके लिए बता दें, इसी के साथ तमाम जो स्टूडेंट्स हैं वह भी ममता बनर्जी से कई मांगे कर रहे हैं। सुनिए क्या कह रहे हैं आरजी कर मेडिकल कॉलेज के ये जूनियर डॉक्टर जो आज भी धरने प्रदर्शन पर हैं और अपने काम पर नहीं लौटे हैं, और वह भी ममता बनर्जी से कई मांग कर रहे हैं इस पूरे मामले में पीड़िता के परिवार को न्याय दिलाने के लिए। अब मेरे ख्याल में ऐसा मेडिकल सिस्टम नहीं है कि इतना बेसिक डिमांड्स के लिए स्टूडेंट्स और डॉक्टर्स, आज सीनियर डॉक्टर्स, हमारे प्रोफेसर्स, हमारे मेडिसिन और सर्जरी प्रोफेसर्स वो लोग ओटी करके, वो लोग मेडिसिन क्लिनिक्स करके 24 घंटा ड्यूटी करके यहाँ पर आ रहे हैं। यहाँ 8 घंटा 10 घंटा वो बैठ रहे हैं। फिर वो यहाँ से मिदनापुर जो लगभग 80 किलोमीटर दूर है, वहाँ पर जाके फिर 24 आवर्स ड्यूटी कर रहे हैं, फिर आ रहे हैं। वो लोग भी शिफ्ट्स में आ रहे हैं, हम भी शिफ्ट्स में आ रहे हैं, हमारे पढ़ाई है, हम वो भी कर रहे हैं जो जो हमारे सीनियर्स है, intern doctors house, staff doctors, वो उनका ड्यूटी कर रहे हैं। तो medical system is completely intact, medical system not been harm in any way. Government जो बोल रहा है और उसका लॉयर मिस्टर कपिल सिब्बल वो जो बता रहा है उसके पास कोई प्रूफ नहीं है। हमारे पास ओपीडी नंबर्स है, 5 दिन के अंदर 1 लाख पेशेंट्स को ओपीडी का रजिस्ट्रेशन मिला है। तो वो नंबर्स गवर्नमेंट नंबर्स है और गवर्नमेंट के लॉयर सुप्रीम कोर्ट में ऐसा फॉर्मेशन कोर्ट कर रहा है कि डेथ्स हुए हैं, पेशेंट्स को नेग्लेक्ट कर रहा है। Whereas in reality, in the ground reality, I would like to invite Mister Kapil Sibal to come to ground, to come to every government hospital and check out of is happening in the hospitals. So हमारे ये आंदोलन जारी रहेंगे और तब तक जारी रहेंगे जब तक सीएम हमारे ये डिमांड नहीं फुलफिल कर रहे। आपने सुना कि किस तरीके से जो जूनियर मेडिकल स्टूडेंट्स हैं या जूनियर डॉक्टर्स हैं, वह अभी भी पीड़िता के परिवार को न्याय दिलाने के लिए डटे हुए हैं और सरकार की बात भी उन्होंने सिरे से नकार दी है। उन्होंने कहा है कि पहले सरकार और मुख्यमंत्री हमारी बात माने, उसके बाद हम भी उनकी बातों पर अमल करेंगे। और वहीं दूसरी तरफ ममता बनर्जी, जो लगातार जाँच चल रही है, ममता बनर्जी की पार्टी और सरकार की तरफ से कहा गया है कि CBI की जाँच का जैसे ही फाइनल पेज आएगा, जिस तरीके से CBI जो है वो फार रिपोर्ट देगी और दोषियों को हम फांसी देंगे। इसी बात पर आज भारतीय जनता पार्टी के नेता दिनेश शर्मा ने भी अब ममता बनर्जी के ऊपर जो है वह बड़ा हमला बोला है। इस बयान को लेकर सुनिए क्या कह रहे हैं दिनेश शर्मा। बंगाल में ममता दीदी और उनकी टीएम से जिसने अराजकता का वातावरण पूरे प्रदेश में मचा रखा था, मैं समझता हूँ कि सैकड़ों महिलाओं के साथ में गलत व्यवहार हुआ, लोगों के साथ में अत्याचार हुआ, तमाम लोगों की रिपोर्ट्स नहीं लिखी गई। अगर देखा जाए तो लोकसभा चुनाव के बाद विपद घटनाएँ हुई हैं और लोग करा रहे हैं जो जूनियर डॉक्टर के साथ में दुष्कर्म करें, जिसमें हम उसको फांसी पर लटका दें। और ठीक है, लटकाना भी चाहिए, जो अत्याचारी हैं, बलात्कारी हैं, उनको लटकाना चाहिए। लेकिन ममता दीदी, आपके टीएमसी के भेजे हुए प्रायोजित गुंडों ने जिस प्रकार से महिलाओं के साथ में और खास तौर से भाजपा के कार्यकर्ताओं के साथ में, कार्यकर्ती हों के साथ में जो व्यवस्थ घटनाएँ की हैं, बनाओ उनकी सूची कई हजार आपके कार्यकर्ता होंगे, एक नहीं आपको तो हजारों लोगों को फांसी पर चढ़ाना होगा। आज बंगाल पर आपने जिस तरीके से सरकार के द्वारा प्रायोजित विभिन्न घटनाएँ कराई हैं और राजनीतिक दलों के कार्यकर्ताओं पर खास तौर से और बहुसंख्यक वर्ग के लोगों पर, उसको जनता माफ करने वाली नहीं है। आपके टीएमसी के यह बयान से कि जैसे निर्णय आएगा CBI का, हम उसको फांसी दे देंगे, इससे आपके पाप नहीं धुलने वाले। आपके पाप तो तब धुले गए जब आपके जो प्रायोजित कार्यकर्ता थे, उन्होंने जो वहां की जो बहुसंख्यक महिलाओं के साथ में, जो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के कार्यकर्ती हों के साथ में जो कृत्य किया है, उसका जब तक आप दंड नहीं दोगे तब तक आपको जनता माफ करने वाली नहीं है। ये घड़ियाली आंसू हैं, कृपया घड़ियाली आंसू बहाना बंद करें। देखिए, आपने सुना कि किस तरीके से दिनेश शर्मा ने ममता बनर्जी से कई सवाल पूछ लिए हैं और उन्होंने कहा है कि आज वही ममता बनर्जी न्याय की बात कर रही है जिनकी पार्टी के नेताओं ने और गुंडों ने हमेशा महिलाओं के साथ गलत किया है, बात चाहे संदेश खाली की हो या फिर नंदीग्राम की हो। और वहीं दूसरी तरफ ममता बनर्जी के आंसुओं को घड़ियाली आंसू बता दिया गया है दिनेश शर्मा की तरफ से। देखिए, इस पूरे मामले को लेकर लगातार बवाल जो है वह बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ कोलकाता में जूनियर डॉक्टर्स, तो वहीं दूसरी तरफ आज देश की जनता यही मांग कर रही है कि ममता बनर्जी को राजनीति ना करते हुए पीड़िता के परिवार को न्याय दिलाने में काम करना चाहिए। पर यहां पर ममता बनर्जी सिर्फ और सिर्फ आरोपियों को बचाने और अपनी कुर्सी को बचाने में लगी हुई है, क्योंकि आज यही बातें सोशल मीडिया के माध्यम से जनता और जो न्याय मांगने वाले लोग हैं वह करते हुए नजर आ रहे हैं और वही ममता बनर्जी के ऊपर यह आरोप भी लगा रहे हैं। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।